दो बाइट में सवार बिदमाशों ने एक रिप्ती के साथ चिनेटी गटना की थी इसमें तकरीवां डेड़ लाख रुपे उससे चीन लिए गए थे ये एक गंभीर गटना पुलिस सुल्तानपुर ने ली और इस गटना के तुकाल खुलाते के लिए हमने अपने जनपत के पास टी में इस पुरी गैंग पे हम लोगों ने लगाया और उस गैंग ने बड़ा अच्छा कॉडिनेटीड एफर्ट्स करते हुए पहले जिरो इन किया गया कि जनपत के अंदर कौन इस तरह के लुटे रहे हैं जो इस गटना को कर सकते हैं तो उसमें हमने जिरो इन किया साथ ही पुलिस ने इन्वेस्टिकेशन के सारे स्किल्स अपनाते हुए कि कहां से ये मुख्मिली डेवलप इसकी हो सकती है कौन इसमें इनको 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 दे सकता है और कौन एक्टिव क्रिमिल इस समय जनपत में है जनपत के बाहर की जगा है तो इस सभी पर जब इनको जिरो इन किया गया तो अंबेडगर नगर का एक गैंग हम लोग के प्रकाश में आया और इस गैंग को बहुत अच्छी तरीके से वर्काउट किया है हमारी एसोजीर टीम और थाना दोस्पूर के एसो साब ने जो सीयो कादीपूर का बड़ा कुछल निवर्देशन रहा है ये एक अच्छा गुडवर्क हुआ है जिसमें कि पुलिस ने लगबग 31,000 कैश रिकवर किया है जो घटना में गाड़ी ब्लैक कलर की पलसर प्रिप्थ हुई थी उसको भी पुलिस ने रिकवर किया है इनके पास से तवंचे बरामद हुए है घटना का सफन अनावरर हुआ है साथ ही जो पुलिस मुडबेड हुई है उस गटना में भी एक मुकदमा निखा जा रहा है जो पकड़े गई अभ्यूक्त है इनका नाम है प्रिवेश तिवारी अभिशेक सिंग, गाजा पांडे औ उसको रोग लगेगी और एक अच्छा मैसिज लोगों में जाएगा और त्युहार से पहले इस तरह के गैंग को वर्काउट करने से त्युहार भी सब्सक्राइब संपन तो यह अच्छा गुड़ वर्क है और इस पूरी टीम को जिसने काम किया है उसको मैं 20,000 रुबे का इनाम गोशिद करता हूं उनके लिए